नमस्कार दोस्तों, हरियाणा विशेष सीरीज़ में आज का टॉपिक है हरियाणा साहित्य अकादमी पुरस्कारों की घोषणा। हाल ही में इन पुरस्कारों की घोषणा की गई है। इस वीडियो में हम इन पुरस्कारों के बारे में जानेंगे, हरियाणा साहित्य अकादमी के बारे में जानेंगे, किस व्यक्ति को कौन सा पुरस्कार दिया गया है और उसमें पुरस्कार राशि के तौर पर कितने रुपए दिए जाते हैं, ये सब बातें पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले देख लेते हैं पिछली वीडियो के प्रश्न के उत्तर को। पिछली वीडियो में हमने विश्व कौशल केंद्र के बारे में पढ़ा था, हाल ही में इसकी स्थापना की गई है। प्रश्न पूछा गया था, विश्व कौशल केंद्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसे हरियाणा के पंचकुला जिले में स्थापित किया गया है। दूसरा, इसका उद्देश्य युवाओं को रोजगार परक शिक्षा प्रदान करना है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा या से सही नहीं है या फिर है? ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब था ऑप्शन ऑप्शन ए, यानी केवल पहला कथन गलत है, दूसरा सही है। विश्व कौशल केंद्र की स्थापना पंचकुला में नहीं बल्कि कुरुक्षेत्र में की गई है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाता है। और इसका उद्देश्य युवाओं को रोजगार परक शिक्षा प्रदान करना है, कौशल विकास करना है, अतः दूसरा कथन सही है। तो आइए पढ़ लेते हैं आज का टॉपिक। डॉक्टर अमित अग्रवाल ने बताया है कि हरियाणा साहित्य अकादमी द्वारा साहित्यकार सम्मान योजना 2021 के तहत विभिन्न सम्मानों के लिए साहित्यकारों का चयन कर लिया गया है। डॉक्टर अमित अग्रवाल कौन हैं? मुख्यमंत्री के अतिरिक्त प्रधान सचिव हैं और साथ ही साथ सूचना जनसंपर्क और भाषा विभाग के महानिदेशक हैं डॉक्टर अमित अग्रवाल। इन्हीं के द्वारा ये सूचना दी गई है कि हरियाणा साहित्य अकादमी ने विभिन्न पुरस्कारों की घोषणा कर दी है और इन सम्मानों की स्वीकृति अकादमी के अध्यक्ष मुख्यमंत्री ने दी है। दोस्तों, जो हरियाणा साहित्य अकादमी है इसके अध्यक्ष होते हैं मुख्यमंत्री। हरियाणा साहित्य अकादमी की स्थापना की गई थी 9 जुलाई 1970 को और इसके द्वारा एक मासिक पत्रिका भी जारी की जाती है जिसका नाम है हरिगंधा। जो इसका मुख्यालय है वो है पंचकुला में। आप इतनी बातें यहाँ से ध्यान रखें, ठीक है। आइए बढ़ते हैं और जान लेते हैं किसको कौन सा पुरस्कार दिया गया है और पुरस्कार राशि कौन कौन सी है, कितनी पुरस्कार राशि है। डॉक्टर जय भगवान गोयल जो कि कुरुक्षेत्र के रहने वाले हैं, इनको आजीवन साहित्य साधना के लिए अकादमी द्वारा Vishesh Sahitya sadna Samman 2021 प्रदान करने की घोषणा की गई है और इसमें पुरस्कार राशि के तौर पर 5 लाख रुपए दिए जाते हैं। तो याद रखें, Vishesh Sahitya sadna Samman 2021 किसे दिया जाएगा? डॉक्टर जय भगवान गोयल को। डॉक्टर जय भगवान गोयल को साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में वर्ष 2020 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया गया था।
ठीक इसी प्रकार से समग्र लेखन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर प्रदान किए जाने वाले Aajivan Sahitya sadhna Samman, which is very very important. Aajivan Sahitya sadhna Samman है जो इसमें सात लाख रुपए पुरस्कार राशि के तौर पर दिए जाते हैं और 2021 के लिए ये पुरस्कार दिया जाएगा रोहित यादव को, जो कि मंडी अटेली महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं। तो याद रखें, Aajivan Sahitya sadhna Samman ये किसे दिया जाएगा? रोहित यादव को दिया जाएगा। Mahakavi Surdas samman, इसमें पुरस्कार राशि के तौर पर पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं और ये पुरस्कार दिया जाएगा हरे राम समीप को, जो कि फरीदाबाद के रहने वाले हैं। जो सूरदास हैं, इनका जन्म भी फरीदाबाद में हुआ था। इनकी रचनाएं कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। इनकी रचनाएं कुछ इस प्रकार से है, सूरसागर, सूरसारावली और साहित्य लहरी, ये इनकी रचनाएं हैं। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? फरीदाबाद में। और जिनको ये पुरस्कार दिया जा रहा है Mahakavi Surdas samman, ये भी फरीदाबाद के रहने वाले हैं। किनको दिया जाएगा ये पुरस्कार? हरे राम समीप को। आगे बढ़ते हैं, Pandit madhav prashad Mishra, इनके नाम पर एक सम्मान दिया जाता है, Pandit madhav prashad Mishra samman. इनका जन्म हुआ था भिवानी में और इस सम्मान में ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। और अब की बार ये सम्मान दिया जाएगा डॉक्टर रमाकांत शर्मा को, जो कि भिवानी के रहने वाले हैं। तो याद रखें, Pandit madhav prashad Mishra samman किसे दिया जाएगा? डॉक्टर रमाकांत शर्मा को, जो कि भिवानी के रहने वाले हैं। हिंदी साहित्य में विशेष योगदान देने के लिए डॉक्टर प्रद्युमन भल्ला को, जो कि कैथल के रहने वाले हैं, इनको Babu baal mukund गुप्त सम्मान से सम्मानित किया जाएगा और इस पुरस्कार में भी ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। साहित्यिक पत्रकारिता के अंतर्गत Lala deshbandhu gupt samman दिया जाता है और ये 2021 के लिए वरिष्ठ कवि और संपादक रघुविंदर यादव को दिया जाएगा। इनका संबंध नारनौल से है और इसमें पुरस्कार राशि के तौर पर ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। तो याद रखें, Lala deshbandhu gupt samman ये किन्हें दिया जाएगा? रघुविंदर यादव को, जो कि नारनौल के रहने वाले हैं। ये सम्मान बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से परीक्षा में प्रश्न पूछने की पूरी संभावना है। आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखें और हर पुरस्कार को अच्छे से याद कर लें। आगे बढ़ते हैं, हरियाणवी भाषा और साहित्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए Pandit Lakhmi Chand samman दिया जाता है, जिसमें पुरस्कार राशि ढाई लाख रुपए दी जाती है और 2021 के लिए ये पुरस्कार दिया जाएगा वी एम बेचैन को, जो कि भिवानी के रहने वाले हैं। Pandit Lakhmi Chand, इनको सूर्य कवि या फिर हरियाणा का कालिदास भी कहा जाता है। हरियाणा का कालिदास किसे कहा जाता है? Pandit Lakhmi Chand को। और इनका जन्म हुआ था जानती कला सोनीपत में, ठीक है ना। नल दमयंती, मीराबाई, सत्यवान सावित्री, ये इनके कुछ सांग हैं जो काफ़ी प्रसिद्ध रहे हैं। तो याद रखें, इन्हीं के नाम पर एक सम्मान की घोषणा की गई थी और ये सम्मान 2021 के लिए किन्हें दिया जाएगा? वी एन वी एम बेचैन को, बेचैन को दिया जाएगा, जो कि भिवानी के रहने वाले हैं।
हरियाणवी भाषा और साहित्य के लिए Jankavi mehar S सम्मान दिया जाता है। इसमें सम्मानित राशि ढाई लाख रुपए है और 2021 के लिए ये पुरस्कार दिया जाएगा लहना सिंह अत्री को, जो कि करनाल के रहने वाले हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पुरस्कार है, आप इसे भी याद रखें। राष्ट्रीय स्तर पर साहित्य के क्षेत्र में प्रदेश का नाम रोशन करने के लिए हरियाणा गौरव सम्मान दिया जाता है और वर्ष 2021 के लिए सम्मान दिया जाएगा डॉक्टर राजेंद्र गौतम को, डॉक्टर राजेंद्र गौतम को, जो कि दिल्ली के रहने वाले हैं और इसमें पुरस्कार राशि के तौर पर ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। तो याद रखें, हरियाणा गौरव सम्मान किन्हें दिया जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र गौतम को। हिंदी साहित्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है श्रेष्ठ महिला रचनाकार सम्मान, जिसमें पुरस्कार राशि ढाई लाख रुपए है और ये अब की बार दो महिलाओं को दिया जा रहा है, अंजू दुआ जैमिनी और नमिता राकेश। इन दोनों महिलाओं को ये पुरस्कार दिया जा रहा है और इन दोनों का संबंध फरीदाबाद से है। तो याद रखें, श्रेष्ठ महिला रचनाकार सम्मान ये किनको दिया जा रहा है? अंजू दुआ जैमिनी और नमिता राकेश, इन दोनों महिलाओं को ये दिया जा रहा है। कवि ध्यानचंद मायना सम्मान ये दिया जाएगा शमशेर कोसलिया को, जो कि महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं और इसमें भी पुरस्कार राशि के तौर पर ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। ओके, अकादमी द्वारा वर्ष 2021 से विशेष हिंदी सेवी सम्मान का भी आरंभ किया गया है। एक नया सम्मान, एक नया पुरस्कार शुरू किया गया है, विशेष हिंदी सेवी सम्मान, और इसमें पुरस्कार राशि दी जाएगी एक लाख रुपए। अब की बार ये किन किन को दिया जाएगा? कुछ व्यक्ति हैं जिनको ये पुरस्कार दिया जा रहा है, जिनके नाम इस प्रकार से हैं। डॉक्टर शिवमार खंडेलवाल, ये सोनीपत के रहने वाले हैं। शिव शर्मा जो कि रोहतक के रहने वाले हैं। डॉक्टर सुरेंद्र गुप्ता, ये अम्बाला के रहने वाले हैं। श्रीमती आशा खत्री लता रोहतक की रहने वाली हैं। राजेश चेतन दिल्ली के रहने वाले हैं और महेंद्र जैन ये हिसार के रहने वाले हैं। इन सभी व्यक्तियों को विशेष हिंदी सेवी सम्मान दिया जाएगा। आप इस सम्मान का नाम ज़रूर याद रखें क्योंकि ये हाल ही में शुरू किया गया, हाल ही में इसकी घोषणा की गई है। ओके, इसके अलावा युवा लेखन सम्मान के अंतर्गत स्वामी विवेकानंद युवा लेखन सम्मान दिया जाता है, जिसमें पुरस्कार राशि है एक लाख रुपए और ये सम्मान दिया जाएगा श्रुति राविश को, जो कि सोनीपत के रहने वाले हैं। तो याद रखें, Vishesh Sahitya sadna Samman ये किन्हें दिया जाएगा? डॉक्टर जय भगवान गोयल को, और इसमें पुरस्कार राशि दी जाएगी पाँच लाख रुपए। इसके अलावा Aajivan Sahitya sadna Samman, जिसमें सात लाख रुपए पुरस्कार राशि के तौर पर दिए जाते हैं और ये किन्हें दिया जाएगा? रोहित यादव को, जो कि मंडी अटेली महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं। Mahakavi Surdas samman ये दिया जाएगा हरे राम समीप को, जो कि फरीदाबाद के रहने वाले हैं और इसमें पुरस्कार राशि के तौर पर ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं, सॉरी पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं।
Pandit madhav prashad Mishra samman 2021 के लिए पुरस्कार दिया जाएगा डॉक्टर रमाकांत शर्मा को, जो कि भिवानी के रहने वाले हैं। Babu baal mukund गुप्त सम्मान की बात करें तो डॉक्टर प्रद्युमन भल्ला को दिया जाएगा, कैथल के रहने वाले हैं ये। और Lala deshbandhu gupt samman ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं इसमें, ये दिया जाएगा रघुविंदर यादव को, जो कि नारनौल के रहने वाले हैं। इसके अलावा Pandit Lakhmi Chand samman ये वी एम बेचैन को दिया जाएगा, भिवानी के रहने वाले हैं। और Jankavi mehar Singh सम्मान इसमें ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं और लहना सिंह अत्री को दिया जाएगा, जो कि करनाल के रहने वाले हैं। ठीक है, इसके अलावा हरियाणा गौरव सम्मान इसमें ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं और 2021 के लिए पुरस्कार दिया जाएगा डॉक्टर राजेंद्र गौतम को, जो कि दिल्ली के रहने वाले हैं। ठीक है, श्रेष्ठ महिला रचनाकार सम्मान से दो महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा, अंजू दुआ जैमिनी और नमिता राकेश, जो कि फरीदाबाद की रहने वाली है। कवि ध्यानचंद मायना सम्मान ये दिया जाएगा शमशेर कोसलिया को, जो कि महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं। और एक नया सम्मान है विशेष हिंदी सेवी सम्मान, जिसमें एक लाख रुपए दिए जाते हैं। ठीक है, युवा लेखन के क्षेत्र में दिया जाता है स्वामी विवेकानंद युवा लेखन सम्मान, इसमें पुरस्कार राशि एक लाख रुपए दिए जाते हैं और 2021 के लिए ये पुरस्कार दिया जाएगा श्रुति राविस को, जो कि सोनीपत के रहने वाले हैं। ठीक है, तो इतने सारे सम्मान आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आप हमारी हर वीडियो देखते हैं तो आप इन प्रश्नों का जवाब जरूर देंगे जो मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ। एशियाई ऑर्डर पुरस्कार 2022 ये किसे दिया गया है, ये हमने बारहवीं वीडियो में कवर किया था। आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हरियाणा के दो बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, आप इनके बारे में भी बता सकते हैं। हरियाणा के पांच व्यक्तियों को वर्ष 2022 में पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। आइए देख लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। प्रश्न है, निम्नलिखित पुरस्कारों पर विचार कीजिए। पहला, डॉक्टर जय भगवान गोयल को Vishesh Sahitya sadna Samman 2021 प्रदान किया गया है। दूसरा, Aajivan Sahitya sadna Samman के लिए वरिष्ठ साहित्यकार रोहित यादव का चयन किया गया है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या फिर है? सही कथन बताने हैं। ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। आप इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। डिटेल में बता सकते हैं तो ज़रूर बताएं। वीडियो कैसी लगी है ये भी बताएं। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।